नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी इंस्टीट्यूशन को बनाने के लिए उसकी कमेटी का गठन होना बहुत ज़रूरी है, ताकि आने वाले समय में जो कमेटी के अंदर या उस इंस्टीट्यूशन के लिए कोई भी अगर उनकी परेशानी होती तो जो वहाँ पे मेंबर चुने जाते हैं वो उनके द्वारा उनकी बात को प्रशासन और सरकार तक रखा जाए। बार एसोसिएशन की अगर बात करें तो अब कुछ ही देर में यानी कि 25 फरवरी को इलेक्शंस होने जा रहे हैं। नई कमेटी का फिर से गठन होगा जिसमें एक व्यक्ति एडवोकेट हैं जिनका नाम है Shiv Dev Thakur जी, जो कि जॉइंट सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए कंटेस्ट कर रहे हैं। सबसे पहले बात है कि नीतियां क्या होनी चाहिए, इंसान की सोच क्या होनी चाहिए, जिस सोच के माध्यम से लोग इनके साथ जुड़े। यानी वकीलों की बात करें, अगर वकीलों की बात करें तो क्या विजन लेकर आए, इन्हीं से बात करते हैं। Shiv Dev Thakur जी, आपका सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, मेरा नाम Shiv Dev Thakur है और मैं इस बार बार इलेक्शंस में Joint Secretary की पोस्ट के लिए कॉन्टेस्ट कर रहा हूँ।
जी, क्या विजन लेकर आप आए हैं? क्योंकि मोस्टली काफ़ी सारे इश्यूज रहते हैं बार में भी अगर देखने को आए, और बा, बार एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, अगर जम्मू कश्मीर का कोई भी मुद्दा या जम्मू की जनता का हो, अगर बार वहां पर अपना स्टैंड ले ले तो कहीं ना कहीं मुद्दे किसी हद तक हल होते हैं, पर वो चीज़ अब काफ़ी देर से देखने को नहीं मिल रही। ये हम जनता के सवाल आप तक कर रहे हैं, पर आप क्या विजन लेकर आए ये जानने का कोशिश करेंगे।
जी मैम, सबसे पहले तो हमें अपने खुद के जो वकील हैं इनके अपलिफ्ट के, अपलिफ्टमेंट के लिए काम करना है।
जी।
जो हमारे अंदर के इश्यूज़ हैं, जैसे वकीलों को जो प्रॉब्लम्स आती हैं, चलो जो वकील हैं हम बार तो हमेशा ही जम्मू के हित के लिए बोली है, बट सबसे पहले हमें अपना घर भी देखना है, हमें अपना घर भी ठीक करना है।
बिल्कुल।
हमारे जो वकीलों के इश्यूज़ हैं, जैसे मान लो पार्किंग के इश्यूज़ हैं, जो हमारी लेडी लॉयर्स हैं या फिर जो, जो ऐसे वकील हैं, जूनियर्स हैं जिनके पास कोई साधन नहीं है आने जाने के लिए, उनके लिए हम ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज का इस बार मैं, मेरा एजेंडा है कि मैं उनके लिए कुछ गाड़ी हम आउटसोर्स करेंगे, कोशिश करेंगे कि जैसे आप स्कूल्स में अपने बच्चों के लिए आपने गाड़ियाँ लगवाई होती हैं तो मंथली आपको रेंट जैसे देते हो वैसे हम कुछ भी फ्री में नहीं, हम बोल रहे कि मैं फ्री में आपको गाड़ी अरेंज करा के दूंगा, नहीं, जो जैसे आपका किराया लगता है वैसे ही किराया आप देंगे, बट सिर्फ उसमें आपको हमसे यही जो आपको कंफर्ट, आपका कंफर्ट जोन यही होगा कि आपको गाड़ी आपके एक, मान लो हमने एक स्टॉप बनाया हुआ है कहीं पे, गांधीनगर में होगा या एक स्टॉप हर डायरेक्शन में होगा, वहाँ से गाड़ी आपको सुबह पिक करेगी और आपको यहाँ पे कोर्ट में लेके आएगी कोर्ट टाइमिंग्स में, और शाम को जब कोर्ट टाइमिंग्स ऑफ होती हैं तो वहीं पे छोड़ेगी आपको।
जी, जी।
और दूसरा नंबर जो मेरा एजेंडा है, जो टाउटिज्म यहाँ पे जो पनप रहा है कोर्ट्स में, उसको ख़त्म करना है। जैसे आप देखें कि आज, आज की डेट में बहुत सारे नाजिर या जो पुलिस वाले जो आते हैं एक्यूज़ को साथ में लेके, वही उनके ज़मानत में चल के भरवा देते हैं, तो वो किसका काम खा रहे हैं?
जी, जी।
जूनियर लॉयर्स का। अब जो कोई सीनियर डेजिग्नेटेड है वो तो ज़मानत में चल के छोटे-छोटे केसेस में देगा नहीं, ये यही जूनियर्स देंगे, हमें उनको अपलिफ्ट करना है। देखिए, हर साल, अ, हर साल जब भी रिजल्ट निकलता है प्लेंटी ऑफ नंबर्स जो है जूनियर्स आते हैं हंड्रेड्स में। मेरे साथ में, मैं आपको बात बताऊं, 16 में मैं आया था कोर्ट में, मेरे साथ में उस टाइम पे 200 जो वकील थे उन्होंने एंटर करा था इस इस इंस्टीट्यूशन में, हाई कोर्ट में। लेकिन आज आप देखते हैं 10 रह गए हैं। क्यों?
बिल्कुल।
क्योंकि उनको, उनका मोरल ही बूस्ट नहीं हुआ। किस वजह से? उनका काम टाउट्स ने खा लिया। जब, जब कोई जूनियर, ये जब हम कोई, ये, ये काला कोट हम पहनते हैं ना, जब हम इस प्रोफेशन में आते हैं तो हमारी कॉन्शियंस हमें मजबूर कर देती है कि हम किसी पे डिपेंड ना हो। और अगर, अगर किसी जूनियर को उसका मोरल बूस्ट तभी होता है कि जब वो अगर घर से आए, एटलीस्ट अब, अब हम देखें, अगर चलान की बात करें, रोज़ का 200-300 चलान कोर्ट में निकलता है, लेकिन वो 200-300 चलान कौन निकाल रहा है? वो ये क्लर्क्स निकाल रहे हैं, यहाँ जो, जो पुलिस वाले ही होते हैं यहाँ पे वो निकाल रहे हैं। जूनियर्स तक कुछ भी नहीं पहुंच रहा। उस वजह से जो जूनियर है वो बेचारा थक हार के घर बैठ जाता
शिव जी, एक सवाल आपसे और करूंगी कि यहाँ पर ये सुनने को आता है, पहले भी आता कि कोर्ट में भी अब सियासत काफी गरमाई हुई नहीं, ये सियासत, ये कोर्ट नहीं, एक सियासत का अखाड़ा भी बनता जा रहा है, क्या ये सही बात है?
है। जी, कुछ हद तक मुझे लगता है सही है। देखिए, हम, मैंने पहले भी आपसे बात की कि जब हम इस इंस्टीट्यूशन में एंटर करते हैं, हमारी बाकी एफिलिएशंस जो भी हों, बट हमें जब यहाँ एंटर करना है, जी, जब हमें यहाँ एंटर करना है तो हम यहाँ पे सिर्फ वकील हैं, कोई पॉलिटिशियन नहीं है, कोई कुछ नहीं। ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी चाहिए। जी।
कि जितना पहले एक, एक समय था, एक बार का एक बड़ा ही अच्छा इंप्रेशन था कि बार अगर बार ने कह दी बंद की काल तो बंद होता था, अगर बार ने किसी का स्टैंड ले लिया कि जम्मू की जनता के हित के लिए, तो वो चीज़ होती थी। आपको नहीं लगता कि जो सच है उसको सामने लाना चाहिए कि वाकई उस ग्राफ में कमी आई है? क्या लगता है आप जैसी टीम अगर आएगी आने वाले समय में उस ग्राफ को ऊपर लेकर आ सकती है?
जी जी, बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे। हम, हम काम ही अपलिफ्टमेंट के लिए करेंगे, बिल्कुल करेंगे।
जी, आप जितने भी वकला हम इस समय देख रहे होंगे, क्योंकि काफ़ी हमारे पेज को लाइक भी और फॉलो भी करते हैं, आप उनसे क्या कहना चाहेंगे?
अ, मैं उनसे यही चीज़ कहना चाहता हूँ कि इस बार ने हर बंदे को, जिसने भी कोई मौका मांगा है, हर बंदे को मौका दिया है।
जी।
इस बार मेरी बारी है, मुझे भी मौका दे के देख लें एक बार।
मिलना भी चाहिए।
जी, नए चेहरों को मौका मिलना चाहिए, यंगस्टर्स को मौका मिलना चाहिए, ताकि वो उनकी सोच जो है वो अपनी आइडियोलॉजी बता सकें लोगों को।
जी। जी, आपसे एक उम्मीद और करते हैं कि जो भी बार की यहाँ पे एडवोकेट फीमेल महिलाएं जो है, वकील हैं, वकला हैं, आप उनके लिए जरूर आवाज उठाएं। बेशक आप एक मेल एडवोकेट हैं, उम्मीद करते हैं क्योंकि काफी सारे मुद्दे हैं जो हम हमारे साथ डिस्कस किए जाते हैं, पर किसी ना किसी वजह से हम कहते हैं कि किसी और, हम हर जगह देखते हैं, आज भी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, आज भी महिलाओं को कोई भी इदारा हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, वहां पर दबाया जाता है, तो क्या लगता है आप उन्हें बराबरी का दर्जा दे
जी बिल्कुल दे पाएंगे मैम। एक कोर्ट में जो एक इंसान होता है, जो ये काला कोट पहनते हैं, वो वकील ही होता है, वो कोई मेल फीमेल नहीं होता। जो मुझे लगता है कि अगर कोई फीमेल है या कुछ है, जेंडर आप छोड़ दीजिए, वो वकील है, मेरे लिए वो वकील है, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है।
जी।
और मैं सबके लिए
ऐसे ऐसे जम्मू के लिए बार को खड़े होते देखा, अगर किसी आपकी खुद की वकील के साथ अगर गलत होता है, खास करके महिला वकील की बात करें, हमें किसी को खड़े होते नहीं देखा। ये एक बिटर रियलिटी है जिसे एक्सेप्ट करना सबके बस की बात नहीं, और कोई शायद किसी को मेरी बात बुरी भी लगे, पर जो सत्य है, जो सच है, वही हम सामने लेकर आते हैं। हम उम्मीद करते हैं शिवदेव जी आने वाले समय में आप इन सारे मुद्दों पर जरूर लेकर चलेंगे और जरूर जो भी वकला हजरात, चाहे महिला है चाहे पुरुष है, वो आपको देख रहे हैं, आपको जरूर Support करेंगे।
जी, मैं आपके माध्यम से एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि मैं कोई भी ऐसे प्रोमिसेस नहीं करूँगा कि जो मैं फुलफ़िल नहीं कर कर पाऊँ। मैं लेकिन एक प्रॉमिस मैं आपको यहाँ पे आपके मंच से ही खड़े होकर करना चाहता हूँ कि जो भी मुझे Vote करेगा वो कभी पछताएगा नहीं कि मैंने अपना Vote वेस्ट किया है।
धन्यवाद। आपने नेताओं को देखा होगा Vote मांगते हुए, पर ये बार एसोसिएशन जनाब, यहाँ के इलेक्शंस होने जा रहे हैं और हमेशा ये देखा भी गया कि बार एसोसिएशन ने जनता के हित की जब भी बात की है वो मसले हल हुए हैं। अब उम्मीद करते हैं अब जो नई टीम का गठन होगा वो नई टीम एक नया विजन लेकर आएगी, खास करके महिलाओं की। जिस तरह से Shiv Dev Thakur जी ने कहा Joint Secretary की पोस्ट के लिए लड़ रहे हैं, जितने भी वकला या महिलाएं या पुरुष है देख रहे हैं, आप जरूर इन्हें Support करिए क्योंकि इनका विजन अच्छा है और जो जो विजन रखते हैं वही आगे लाइफ में कामयाब भी होते हैं। चलिए देखते हैं जनाब, एक तरफ सियासत है और एक तरफ बार के एसोसिएशन के जो कि इलेक्शंस है, चलिए देखते हैं। पर फिलहाल ये इन्होंने निवेदन किया है कि जो मुद्दे आज तक नहीं हुए, जो परेशानियां रही, उनको कोशिश करेंगे ऊपर तक लाने की और उन्हें हल करने का प्रयास करेंगे। आपका क्या कहना है इस वीडियो को देखकर? अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।